कटिहार में एक बार फिर ताबड़तोड़ गोलियां चली, जिसमें एक किसान की भी मौत हो गई है। और एक बहुत बड़ी खबर ये भी आ रही है कि गुजरात के सूरत से मोहन ठाकुर के गिरोह के चार सदस्यों की गिरफ्तारी हुई है। बने रहे हमारे साथ रिपोर्ट के अंत तक, हम आपको विस्तृत जानकारी देने जा रहे हैं। आपको बताते चले कि कटिहार के कुर्सेला थाना अंतर्गत तिनमुहानी घाट के पास दो पक्षों में जमीनी विवाद में ताबड़तोड़ गोलियां चली। दोनों पक्षों ने ताबड़तोड़ गोलियां चलाई, जिसमें एक किसान की मौत हो गई है। आपको बताते चले कि कटिहार इन दिनों काफ़ी चर्चा में बना हुआ है और पूरे देश की मीडिया की सुर्खियों में बना हुआ है, जब से मोहन ठाकुर और अवधेश यादव वगैरह का जो गैंगवार हुआ था, जिसमें सात यादवों की हत्या की गई थी, जिसके बाद मोहन ठाकुर का नाम देश के पटल पे आ गया था, सारी मीडिया चैनलों में सुर्खियों में आ गया था। और मोहन ठाकुर की गिरफ्तारी को लेकर Bihar पुलिस खाक छान रही थी। हालांकि Bihar के डीजीपी आरएस भट्टी के बनने के बाद लोगों की उम्मीदें जगी थी, लेकिन गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी। लेकिन अभी-अभी ये सूचना आ रही है, Breaking news ये आ रही है कि मोहन ठाकुर के गिरोह के चार सदस्यों की गिरफ्तारी गुजरात के सूरत से की गई है। आपको बताते चले कि कटिहार इन दिनों गोलियों की थर्राहट से इतना ज़्यादा गोलियां चली, जिसमें एक किसान की मौत हो गई और वहीं कई लोग घायल भी बताए जा रहे हैं। कटिहार में इन दिनों गैंगवार बढ़ चला है और बताया जा रहा कि अभी जो कटिहार में जो ये फायरिंग हुई है, ये जमीनी विवाद को लेकर के हुई है। और बताया जा रहा कि इसमें अशोक मंडल किसान जो है, एक अशोक मंडल, उनकी मृत्यु हो गई है। उनके पुत्र शिव शंकर कुमार ने बताया कि उनका घर चाय टोला गांव में है, जहां पे उनका जमीनी विवाद चल रहा था और जमीनी विवाद में गोलियां चली हैं, जिसमें एक किसान की मौत हो गई है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाश को अपने कब्जे में ले लिया है और लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। वहीं माहौल बहुत गरमाया हुआ है, लोग आक्रोश में हैं। और आपको ये भी बताते चले कि मोहन ठाकुर की गिरोह के चार सदस्यों की गिरफ्तारी गुजरात के सूरत से हुई है और इसको लेकर Bihar पुलिस मुख्यालय ने, Bihar पुलिस हेडक्वार्टर ने एक प्रेस विज्ञप्ति भी जारी की है, जो कि हम आपको पढ़कर सुनाने वाले हैं। ये प्रेस विज्ञप्ति आज 5 जनवरी 2023 को जारी की गई है, जिसमें बताया गया है कि Bihar पुलिस के द्वारा कुख्यात अपराधकर्मी मोहन ठाकुर गिरोह के चार सदस्यों की सूरत गुजरात से गिरफ्तारी।
Bihar पुलिस के विशेष कार्यबल एसटीएफ के द्वारा दिनांक चार एक दो हज़ार तेईस को गुजरात राज्य के सूरत जिले के कडोदरा थाना क्षेत्र से कुख्यात अपराधकर्मी मोहन ठाकुर के गिरोह के चार सदस्यों सुमन कुंवर, अमन तिवारी, धीरज सिंह, अभिषेक राय उर्फ टाइगर, सभी ग्राम बाखरपुर थाना पीरपैती जिला भागलपुर के रहने वाले हैं। इन चारों लोगों को गिरफ्तार किया गया है। उल्लेखनीय है कि दिनांक 2 दिसंबर 2022 को सेमापुर ओपी बरारी कटिहार के दियारा क्षेत्र में वर्चस्व को लेकर मोहन ठाकुर तथा उसके गिरोह के सदस्यों के द्वारा पांच लोगों की हत्या कर दी गई थी। इस संबंध में बरारी कटिहार थाना कांड संख्या तीन सौ संतानवे ऑब्लिक बाईस दिनांक दो बारह दो हज़ार बाईस एवं कांड संख्या चार सौ तीन ऑब्लिक बाईस दिनांक आठ बारह दो हज़ार बाईस अंकित किया गया है। इस हत्याकांड में उपरोक्त गिरफ्तार चारों नामित अभियुक्त थे तथा अभी तक फरार थे। ये लोग सारे लोग फरार चल रहे थे। Bihar पुलिस को सूचना प्राप्त हुई कि उपरोक्त चारों गुजरात राज्य के सूरत जिले के कड़ोदरा थाना क्षेत्र में छिपे हुए हैं। Bihar पुलिस के विशेष कार्य बल की एक टीम के द्वारा गुजरात पहुंचकर क्राइम ब्रांच सूरत के सहयोग से दिनांक चार एक दो हज़ार तेईस को चारों को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार चारों अभियुक्तों को गुजरात से Bihar लाने की कानूनी प्रक्रिया भी की जा रही है। गिरफ्तार कुख्यात अपराधकर्मी सुमन कुंवर का आपराधिक itihaas भी रहा है। कुख्यात अपराधकर्मी सुमन कुंवर भागलपुर जिला के पीरपैती थाना के ग्यारह कांडों में, कटिहार जिला के बरारी थाना के सात कांडों में तथा मनिहारी थाना के एक कांड में अर्थात कुल उन्नीस कांडों में आरोपित वांछित था। आरोपियों के विरुद्ध Bihar पुलिस की कार्रवाई लगातार जारी है। आपको बताते चले कि मोहन ठाकुर की गिरफ्तारी के लिए पुलिस सघन छापेमारी अभियान चला रही है और दबाव बनाने के लिए पुलिस ने मोहन ठाकुर की माताजी को भी गिरफ्तार कर लिया था। और आपको बताते चले कि मोहन ठाकुर की गिरफ्तारी न होने से एक वर्ग में, एक समाज में, एक जाति विशेष में काफ़ी आक्रोश पनप रहा था। वहीं मोहन ठाकुर की मां की गिरफ्तारी के बाद कई Bhumihar संगठनों और महिला हित के संगठनों ने भी महाभारत का ऐलान किया था, क्योंकि एक महिला को गिरफ्तार किया गया था। लेकिन फिलहाल आप लोगों को बताते चले कि मोहन ठाकुर गिरोह के चार सदस्यों की गुजरात के सूरत से गिरफ्तारी कर ली गई है। हमने आपको पहले ही बताया था कि Bihar के जितने भी कुख्यात अपराधी हैं उन सभी लोगों पर पुलिस की कड़ी निगाह है और उन पर इंटेलिजेंस ब्यूरो भी अपनी निगाह बनाए हुए था और उन सभी लोगों को Bihar के बाहर चाहे वो कहीं भी जाकर के छुप जाएं, कानून के हाथ इतने लंबे हो गए हैं डीजीपी आरएस भट्टी के आने के बाद कि कहीं से भी ढूंढ लिया जा रहा है, खोज लिया जा रहा है। फिलहाल गुजरात के सूरत से मोहन ठाकुर गिरोह के चार अपराधियों की जिनकी गिरफ्तारी हुई है उनको Bihar लाने की प्रक्रिया पे काम जारी है। आपको बताते चले कि अगर Bihar की पुलिस हो या किसी भी स्टेट की पुलिस हो दूसरे राज्य में जाकर अगर गिरफ्तारी करती है तो उसे बहुत सारे बॉन्ड देने पड़ते हैं और एक प्रोसीजर होता है, उसके तहत ही वहां से गिरफ्तार करके उनको इस राज्य में लाया जा सकता है। Bihar पुलिस मुख्यालय ने यह जानकारी दी है कि अभी प्रक्रिया जारी है और जल्दी ही उन चारों को Bihar लाया जाएगा और फास्ट ट्रैक कोर्ट के तहत उनको सजा दिलवाई जाए। लोग कटिहार एसपी पर भी काफ़ी सारे आरोप लगा रहे थे और लोगों का कहना था कि कटिहार एसपी mohan thakur गैंग के साथ मिलकर काम कर रहा है, लेकिन डीजीपी आरएस भट्टी के आने के बाद सारे अपराधियों को उन्होंने सभी जो भी जिला के एसपी हैं, सभी थाना के एसएचओ को साफ-साफ आदेश दिया था कि अपराधी को दौड़ाओ, नहीं तो अपराधी तुम्हें दौड़ाएंगे। इसी के साथ डीजीपी आरएस भट्टी ने सारे अपराधियों को भी ये चेतावनी दी थी कि Bihar छोड़ दो या फिर अपराध छोड़ दो, वरना मारे जाओगे। और डीजीपी आरएस भट्टी ने जो कहा था वो वो करके दिखा रहे हैं। आपको बताते चले कि और जो भी आरोपी जो अभी फरार चल रहे हैं, जो भी इस हत्याकांड के जो सात यादवों की जो हत्या की गई थी, इस कांड में जो भी आरोपी जो बच गए हैं, जिनकी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है अभी तक, जो फरार चल रहे हैं, उनकी गिरफ्तारी के लिए भी सघन छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। और हो सकता है कि बहुत जल्द ही mohan thakur की भी गिरफ्तारी कर ली जाए। जैसे ही इस मामले में कुछ और नया अपडेट आता है हम आपसे जुड़ेंगे और आप तक खबर पहुंचाएंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे साथ और आप कमेंट करके ये भी ज़रूर बताएं कि Bihar पुलिस के डीजीपी जब से आरएस भट्टी बने हैं, आप लोगों की उम्मीदें जगी हैं या अभी जो कार्रवाई हुई है उससे आप कितने खुश हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।